हाल के महीनों में चना के घरेलू बाजार मूल्य में कुछ तेजी आने के बावजूद रभी सीजन के इस सबसे महत्वपून दलहन के कुल बिजाई छेतर में कमी आई है। मालूम हो कि देश में दलहनों के कुल वाशिक उतपादन में चना का योगदान 45-50 प्रतिशत के बीच रहता है। दरसल उतपादन की मात्रा के द्रिश्टिकोन से चना सबसे प्रमुख दलहन फसल है। आधिकारिक आकडों के अनुसार चालू रभी सीजन के दोरान 19 जनवरी 2024 तक देश में चना का कुल उतपादन छेतर 102.90 लाख हेक्टेर पर ही पहुंच सका जो पिछले सीजन की समान अवधी के बिजाई छेतर 109.75 लाख हेक्टेर से करीब 7 लाख हेक्टेर कम है। महत्वपून बात यह है कि मध्य प्रदेश एवं कुछ हद तक उत्तर प्रदेश को छोड़ कर देश के अन्य अधिकांश प्रमुक उतपादक राजियों में चना के बिजाई खेतर में गिरावट आई है। इसमें महाराष्ट्र, राजस्थान, करनाटक एवं गुजरात भी शामिल है। इसके फलस्वरूप चना का उतपादन चालू वर्ष के दोरान घटने की संभावना है। पिछले साल की तुलना में चालू रभी सीजन के दोरान चना का उतपादन मध्य प्रदेश में 21.08 लाक हेक्टेर से उचल कर 23.46 लाक हेक्टेर, उत्तर प्रदेश में 6.24 लाक हेक्टेर से बढ़कर 6.82 लाक हेक्टेर, तथा 36 गर में 3.66 लाक हेक्टेर से सुधर कर 3.76 लाक हैक्टेयर पर पहुंच गया है। साथ ही तेलंगाना में चना का क्षेत्रफल एक दशमलव तीन तीन लाख हेक्टेयर से गिरकर 99,000 हेक्टेयर तथा देश के अन्य राजियों में 8.2 शूने लाख हेक्टेयर से घटकर 7.75 लाख हेक्टेयर रह गया। चना का बाजार भाव कुछ महीनों तक उंचा और तेज रहा था लेकिन अब सामानिस्तर की तरफ वापस लोटता नजर आ रहा है। सरकारी एजनसी नैफेड के पास अभी इसका भारी भरकम स्टॉक मौझूद है और इसकी नियमित रूप से बिक्री भी हो रही है। अगला उत्पादन कम होने से चना के बाजार पर कुछ मनोवै ग्यानिक असर पड़ सकता है जिससे इसका भाव आगामी महीनों में तेज हो सकता है। झाला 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 के असर प्राइड करने से बिक्ताव हो रही है। झाल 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 ऐसी विल्डर झाल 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 झाल